पूछा था कि आपने तो भौत कुछ प्राप्त किया है, सब कुछ जाना है, थोड़ा हमें भी बतलाईए, तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है, उसरफ ऐसे ही है, जैसे प्रत्वी में से कोई एक कण को मैंने जान लिया हो, ये अनन्त को, ये परमेश्वर को क कोई नी जान पाया है, ये अनन्त है, अखंड है, अचेद है, अभेध है, अध्वैतम अच्चुतम अनाध्यम अनन्त रूपम, आध्यम पुरान पुरसम, नवयोवनम्च, वेदेसु दुरलवम, आत्म भाग्टो, गुविंदमादी पुर्शम, तमाम बयामि, वेदेसु दुरलवम, उन्हें जानने के लिए चलोगे, तो कभी नी जान पाओगे, ब्रूलवम्च, वेदेसु दूरलवम, एदुरलवम अत्म भाग्टो, लिन आत्म भाग्टो यानि, जो बगवान ग के के परम प्रेमी भक्त हैं अर्जुन जैसे उधव जैसे प्रलाद महाराज जैसे ध्रू महाराज जैसे अधुरलव उनके लिए अधुरलव है उनको भगवान को समझ पाना बड़ा सरल है क्यों प्रेम आत्म भक्त हो क्योंकि प्रेम ही भक्ते हैं प्रेम बड़ी चीज़ है प्रेम से ही परमेशर को जाना जा सकता है और कोई कारण नहीं है कि शास्त्रों से ज्यान से जानने की कौशिश करी तो व्यर्थ हो जागा भगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है प्रेम कोई भक्ति कहा है, भक्ति विलोच नेना, प्रेमान्यन चुरिता, भक्ति विलोच नेना, भक्ति बरे नेत्र होने चाहिए, भक्ति के चक्षु होने चाहिए, प्रेम के चक्षु, तब उनकी पहचान होती है, जल्दी से पहचान होती है, फिर उजर्रे जर्रे में इसकी पहचान की ओ छोटी-छोटी चिडियों में भी वो ही बसा हुआ है फूलों में उसी की गंद है सूरिये में उनीका प्रकाश है जल सरोतों में जल में स्वाद वो ही है अगनी के रूप वो ही है वायू के इस पर्ष वो ही है आकाश में जो शब्द गुंचता है वो स्वेम भवान ही है यह भवान के कलाएं हैं विभूतिया है भवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद मैं हूँ लिए लिए कभी हम यह उठा के नहीं देखते जल सरोतों में गंदा मैं हूँ आज वेग्यानी के इस नतीजे पर पहुँचें कि संसार के जितनी भी नदिया हैं उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है इसलिए उसका महत्व है यह विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यानी साइंटिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है लेकिन हमारे शास्त्र अनाधिकाल से कहते चले आ रहे हैं यह गंगा भगवान विश्णु के चर्णों का धोया हुआ जो चर्णा मरता है वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागी रत के प्रार्तना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है उसका मैत तो है साइन्टिस्ट तो इस चीज़ को नहीं पहचान सकेंगे जान सकेंगे लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी न दिया है उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सिजन जीने की शक्ति गंगा की जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा महत है और जब आदमी शरीर त्यागता है तो गंगा जल उसको एक टप का डाल दो तो तुरंती बिश्व भगवान की याद करता है कि बिश्व के चर्णों से आई हुई है उसकी परमगती हो जाती है अंतमतास हो गता भगवान की याद करती हुए शरीर छोड़िया है तो धन हो जाता है उपराणी अब भयास करेंगे जीवन भर तभी भगवान की अंतसमय में याद आती है और अंतसमय में याद बनी रही भगवान की तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हैं वैकुंट के वासी बन सकते हैं केवल कहने मातर से नहीं कि पिताजी का स्वर्गवास हो गया या वैकुंट सिदार गए कहने से नहीं कहने से काम नहीं चलता ओता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं ऐसे या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे सीधा नहीं बोलते कि मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठ्थियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलाने दिन बारुआ है जरूर पदारना हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम हरी राम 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 हरी हरी ये परम रह्ष्मई महा मंत्र भगवान को रिजाने का इसके नामों का जिन्होंने आस्वादन किया है उनको ये प्रभाव मालूम है ये हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिए बहुत बलशाली मंत्र है क्योंकि स्वैम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Name of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जब कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एकदम उज्वल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र परम शक्तिवान नाम चाहिए ज़ा भावना को उज्वल करे हमारे और हमारी भावना उज्वल होगी तब ही हम सुखी होंगे ये कभी नहीं भूलना हम जितनी गंदी भावना के होंगे उतने ही हम दुख में होंगे पूरी तरह पेन, एंग्जाइटीज काम, क्रोध मद, मोह मतसर, लाल, ये सब हमको सताएंगे चारतों से घेरेंगे ये छे दुश्मन कहा इनको सडरी पूर ये सबसे बड़े दुश्मन है हमारा पतन करने के लिए हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए हमको नरक तक लिए जाने के लिए इनसे बचना चाहिए यहाँ पर तीन गुणों का सत्र वे द्याय में भगवान स्री कर्शन ने बहुत बिशेज जोर दे करके अरजन को कहा है बोला है ज्ञान उपदेश किया है सरधा के भी से में बतलाया कि सरधा जो इर्दय में होती है सरदा का उद्च होता है नाभी से नाभी के इंदर से इड़े में आकर इसका फूल खिलता है सरदा बल्वती होती है सरदा के बिना प्रेम उद्च होता पहले सरदा उद्च होती है सरदा में प्रेम रूपी फल पकते हैं सरदा ही नहीं है आपको बगवान के परती या किसी के परती तो प्रेम कैसे उद्य होगा फिर सरदा कैसे उद्य हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरदा उद्य होने के लिए हमको तत्य ग्यान चाहिए तत्युग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक माँ अपने बेटे को, पुत्र को, छोटे बच्चों को बार बार नाम ले लेके पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने हैं पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो, लेज़े बच्चा दो साल का, तीन साल का, चार साल का, आठ साल का डवलप जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का, क्यों? क्योंकि उन बार बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे, अरे रामलाल, अरे कृशनलाल, अरे जो भी नाम रख दिया हो, तो प्रेम उद्य होता है ऐसे कभी हम हरी को, अब उनके नामों से पुकारते हैं, तो हरी के प्रती हमारे एर्दे में प्रेम जागरी तो हता है प्रेम जागरी तो हता है, तो फिर उनको जानने की कोशिश करते हैं जानने की कौशिश करते हैं भगवान को तो शास्त्रों को कंसल्ट करते हैं ज्ञान प्राप्त करते हैं गुरुजी के चरणों में बैठते हैं जिनको अनवव हो गया है रिलाइजिशन हो गया है भगवान का आत्मा का साक्षातकार हो गया है भगवत साक्षातकार हो गया है ऐसे संतों के चरणों में जाके सर टेकते हैं कि हमको भी कुछ ग्यान मिले उस ग्यान से सर्दा पैदा होती है जो अनवव उस महान आत्मा ने किया जिनोंने तत्व से उस इश्वर को पैचाना जाना वो ग्यान उपदेश करता है उनके वाक्यों में सर्द्धा पैदा होती है गुरु के वाक्यों में फिर उन वाक्यों से प्रभु में सर्द्धा पैदा होती है परमेश्वर में सर्द्धा पैदा होती है तवी तो भगवान सरी कृष्ण ने उबदेश किया तद्विधी प्रणी पातेन परिप्रशनेन सेवया उबदेख्षन ती ग्यानम ग्यानिनस तत्व दर्शिना हे अर्चुन तु मेरी किसी ऐसे भक्त की शर्ण में जा जो मुझे तत्व से जानता हो वो तुझे ग्यान उबदेश करेगा जिस ग्यान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा तो ग्यान से भगवान को जाना जाता है, सरदा पैदा होती है, सरदा से प्रेम के अंकूर निकलते हैं, प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़ें, बेल फैलते हैं, प्रेम लता, प्रेम की बेल, मीरा बाई जैसे गाती है, अब तो प्रेम फैल गई, अब तो बेल फैल गई, आनंद फल होई, मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई, अभी तो गुरू को भी गिरधर गोपाल के बीतर ही देख रही है मीरा, क्योंकि गोपाल के बीतर ही सब हैं सारे गुरु समाईत हैं ब्रह्मा विश्णु समाईत हैं सारा विश्व ब्रह्मान समाईत हैं इसलिए तो अद्वत कहें के बोला भगवान को कि सब कुछ तो उसके अंदर ही है हम भी आप भी सारे पसूप पंची जल तालाब समुद्र सब भगवान के अंदर हैं तो गु मेरा कहती है कि मेरो तो गिर्दर गोपाल दूसरों न कोई जाके सिर्पे मोर मुकुट मेरो तो पती सोही। संतन धिंग बैठ बैठ लोकलाज खोई। संतन के बीच में जाकर मेरा नाचने लगी। भगवान की गुणगान करने लगी। तात मात भाई बंधू आपनों न कोई मेरे तो गिर्धर गोपाल दूसरों न कोई अस्वन जल सीच सीच। अब तो चट पटाती है प्रभू से मिलने। बहुत बियोगी नहीं बन गई। भगवान के विरह में भगवान से मिलने के लिए मीरा का हिरदय चट पटाने लगा। तो चट पटाता है भगवान मिलने को तो प्रेम के आशू मरते हैं मिलने के लिए कभी रुदन करता है कभी हंसता है कभी कि महा भाव में चला जाता है। मीरा भाई कहती हैं अस्वन जल सीच सीच। प्रेम बेल बोई अब तो बेल फैल गई आनंद फल होई मेरो तो गिरदर गोपाल। अरी मा मेरा तो गिरदर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है। भगवान की शरण में आये भगवान के पवित्र नामों का जाप कीजिए ये शरण में आने का एक सीधा मारग है। उन्हें कभी नहीं बिसा रही है। उठते बैठते, सोते जागते, नाते दोते, खाते पीते, चलते फिरते, बच्चों को खिलाते, कमाई करते, कभी भी भगवान को नहीं बुलाई है। भगवान आपके इर्दे में आपके प्रतेक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते मालूम हैं। क्या आपके विचार कर रहे हैं। आपके कर्मों के विचारों के साक्षी है। पूरे विश्व के साक्षी भगवान है। आत्मा के अंदर वो विशेष्टा है जो परमात्मा के अंदर है परमिश्वर के अंदर है अंसरूप से जैसे सागर की बूंद में वोई गुण तत्व है जो सागर के अंदर है जैसे सागर साल्टी है ऐसे यो बूंद भी साल्टी है तरल है ऐसे ही हम बगवान के ये अंश है आत्मा है इसलिए गुण धर्म अमारा और हमारी पेवर कॉंशियसनेस का बगवान से मिलता है एक दम लेए हम उस इस्तिति पर नहीं है हम पेवरिटी को खो चुके इसलिए अभी बगवान को भी पहचानते नहीं और बगवान को तो दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में या रजोगुण में कोई-कोई संत सतोगुण में जीता है अपनी जीवन को कोई-कोई पुर्णा आत्मा सतोगुण में जीती है अपनी जीवन को ने सत्व गुण सुखकारी है इसलिए तो भगवान ने देखो यहां पर कितना सुन्दर इस लोकों में इतीनों गुणों का वर्णन किया है आहर का चैप्टर रखा भगवाने सत्रु अध्या के प्रारव में आहर भगवान ने क्यों रखा क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पल्ची यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा बड़े-बड़े सभी आहर के ही रूप है यह साड़ा हमारा शरीर यह आहर का ही स्वरूप है जो जो आहर हमने किया, खाया पिया वोई तो डवलप हुआ है चाहे वो मा के गर्व के अंदर कुछ आहर मिला हो या भार आने पर इस्तन पान करके मिला हो या बड़े होने पर जैसा भी अन खाया हमने अन खाया, बेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई उसे से ये शरीर डवलप हुआ है तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है वो पहला गुरू है समाज का, ये शरीर का बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है जैसे जैसे माँ उसको खिलाती पिलाती है, बच्चा खाता है, पीता है और बड़ा होता जाता है और उसकी भावना में वो जैसा भी खिलाती है, वैसा जड़ पकड़ लेता है कि ये भोजन अच्चा है, मेरी माँ खिलाती है इसमें दोश क्या है? शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिसरी है, गन्य का रस है, सुन्दर गेहूं की रोटिया है, बास्मती चावल है, खाखा के में शरीर खुश है परसन्नू, तो जो शुद्ध मा होती है, वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है, अपनी पती को भी करवाती है, और अपनी बच्चों को भी करवाती है, तो वो शरीर, उस परिवार के शरीर सतोगुन में प्रबल होते हैं, उनके भावना में, मन मस्तिस्क में, बुद्धी में सतोगुन प्रबलावस्थाम होता है, सतोगुन की परसंटेज हाई होती है, बगि रजोगुन नीचे दबा रहता है, तमोगुन और भी बिल्कुल दब जाता है, सतोगुन दबा देता है, लिए जिन घरों में बच्चों को वाइल एंटी फूड खिलाते हैं, बच्वन से ही कैकडे का स पिलाओ, गव के बच्चडे कठते हैं संसार में, उचलते हुए, खिलाओ, कंचडे बिच्चू खिलाओ, मक्की मच्चर खिलाओ, टूना मचली खिलाओ, सूर, तीतर, कबूतर खिलाओ, जैसे जैसे खिलाओ, खिलाएंगे बच्चे को और खुद भी खाएंगे, ऐसे उस शरीर पैदा होते हैं, वाइलेंट यू